नमस्कार दोस्तों, phenomenal guruji YouTube channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये है हमारे पास Redmi 9 Prime, जिसमें आपको दोस्तों android 11 का अपडेट और miui 12.5.1 का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। दोस्तों ये इंडिया स्टेबल अपडेट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों। और इसे हमने दोस्तों यहाँ पर 7 डे यूज़ किया है और यहाँ पर हम आपको इसका जो रिव्यू वीडियो देने वाले हैं कि आपको इसमें क्या कुछ देखने को मिलता है, क्या कुछ दोस्तों यहाँ पर फिक्सेस वगैरह हुए हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच 1/8/2021 का देखने को मिल रहा है, जो कि अभी लेटेस्ट वर्जन है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हैं Redmi 9 Prime में आपको अपडेट मिल चुका है android 11 का और miui 12.5 का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपको बहुत सारे जो है वॉलपेपर वगैरह देखने को मिलते हैं। सिंपली दोस्तों आप इस पर टैप करेंगे और यहाँ होम स्क्रीन पर टैप करने पर वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे और दोस्तों आप आएंगे प्रोफाइल के अंदर। यहाँ पर दोस्तों वॉलपेपर्स पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि अभी लेटेस्ट आए हैं, जिन्हें आप दोस्तों होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको अपडेट देखने को मिलता है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप अपने वॉल्यूम को यहाँ पर बढ़ाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे नया आपको वॉल्यूम का जो पैनल है देखने को मिलता है। इसमें आप जो प्रोफाइल वॉल्यूम वगैरह है उसे भी सेट कर सकते हैं और अलार्म वगैरह का जो वॉल्यूम है उसे भी सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपको वॉल्यूम रखना है वैसे आप इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो आपको नया वॉल्यूम पैनल देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करें यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल सेंटर आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है और यहाँ पर आप स्वाइप करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप स्वाइप कर सकते हैं और जो कंट्रोल सेंटर है उसमें मूव कर सकते हैं। तो आपको ये कुछ नया देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसके बाद बात करें दोस्तों कैमरे की, तो कैमरे की परफॉर्मेंस में इम्प्रूवमेंट हुआ है दोस्तों। यहाँ पर आपको प्रो वीडियो मोड मिल जाता है। प्रो में देखेंगे आप यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा मोड सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी वीडियो मोड आपको देखने को मिलता है, फ़ोटो मोड है, पोर्ट्रेट मोड है। मोर पर क्लिक करेंगे तो आपको ये जो एडिशनल ऑप्शन है वो भी देखने को मिल जाते हैं। तो कैमरे में इम्प्रूवमेंट हुआ है, पिक्चर क्वालिटी काफ़ी आपको बेटर देखने को मिलती है पहले के मुकाबले। इसके बाद दोस्तों आपको ऐप ड्रॉवर जो है लेटेस्ट वर्जन वाला देखने को मिल जाता है और कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। और इसकी परफॉर्मेंस दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा बेटर हो चुकी है, आपको काफ़ी ज़्यादा स्पीड वगैरह देखने को मिल जाती है इस स्मार्टफोन के अंदर। इसके बाद फाइल मैनेजर की बात करें तो दोस्तों आपको नया फाइल मैनेजर देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों आपको म्यूज़िक प्लेयर में भी अपडेट देखने को मिलती है, लेटेस्ट म्यूज़िक प्लेयर देखने को मिल जाता है। तो इसे आप गूगल प्ले स्टोर से अपडेट कर सकते हैं दोस्तों, इसकी अपडेट भी आपको देखने को मिल जाएगी।
इसके अलावा दोस्तों सिस्टम लॉन्चर में भी आपको अपडेट देखने को मिल जाता है और जो माइनस वन स्क्रीन है दोस्तों, इसमें आपको अब यहाँ पर गूगल डिस्कवर का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आप वो भी एक्सेस कर सकते हैं। डिस्कवर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों, जिसे आप एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको गैलरी में भी अपडेट देखने को मिल जाता है। गैलरी का लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है, तो गैलरी की परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा बेटर हुई है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आप एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि क्विक बॉल है, वन हैंड मोड है और यहाँ पर आपको क्लियर स्पीकर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों चलते हैं स्पेशल फीचर के अंदर, तो यहाँ पर आपको गेम टर्बो देखने को मिलता है। गेम टर्बो का लेटेस्ट वर्जन दोस्तों आ चुका है, जो कि आपको Redmi 9 Prime में देखने को मिलता है। इसके बाद दोस्तों आपको वीडियो टूल बॉक्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो वीडियो टूल बॉक्स आप YouTube वगैरह में सेट कर सकते हैं। आपको इसमें एडिशनल ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको मैनेज वीडियो ऐप्स में से ऐप को सिलेक्ट करना होगा, जो भी आप ऐप को यहाँ पर एक्सेस देना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप YouTube को एक्सेस दे सकते हैं दोस्तों, और जब भी आप YouTube ओपन करेंगे तो आपको वीडियो टूल बॉक्स देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको फ्लोटिंग विंडोज़, सेकंड स्पेस और लाइट मोड जैसे भी ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों हम आपको वीडियो टूल बॉक्स का इंटरफेस दिखा देते हैं किस तरीके से आपको ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने YouTube ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको एक बार देखने को मिलती है। सिंपली दोस्तों आप ऐसे स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको वीडियो टूल बॉक्स देखने को मिल जाएगा, जैसे रिकॉर्ड है, स्क्रीनशॉट है, कास्ट है। और आप कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं तो दोस्तों उसे प्ले वीडियो साउंड के साथ केवल सुन सकते हैं और आप स्क्रीन को ऑफ़ कर सकते हैं तो आपको साउंड सुनाई देगा और एडिशनल ऐप वगैरह देखने को मिल जाती हैं। तो ये वीडियो टूल बॉक्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं miui को ऑप्टिमाइज़ किया गया है, आपको फास्टर देखने को मिलता है यूआई का लेटेस्ट वर्जन। और यहाँ पर नोट्स में भी दोस्तों कुछ अपडेट किया गया है, तो ये भी आप देख सकते हैं। तो ये सारा कुछ आपको देखने को मिलता है यहाँ पर miui 12.5.1.0 के साथ Redmi 9 Prime के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।